10वीं पास सरिता से चंदन को प्यार हो जाता है। चंदन उससे शादी करता है और शादी के बाद चंदन अब अपनी पत्नी सरिता को पढ़ाने लगता है। पत्नी सरिता 11वीं पास करती है, 12वीं पास करती है, इसके बाद पढ़ाई करती है और इसके बाद वो 2017 में टीईटी निकाल लेती है और 2022 के फरवरी महीने में वो सरकारी टीचर बन जाती है। जब वो सरकारी शिक्षक बनती है तब उसके बाद क्या होता है, तो उसके बाद अपने ही पति को छोड़कर जो विद्यालय का प्रिंसिपल होता है उससे प्यार करने लगती है। और अब खबर के मुताबिक सरिता सरकारी शिक्षिका बनने के बाद उस प्रिंसिपल के साथ भाग गई है। पति 12 साल की एक बेटी और 7 साल के एक बेटा को लेकर एफआईआर करा रहा है और पुलिस से कह रहा है कि मेरी पत्नी को ला दीजिए, जो प्रिंसिपल राहुल है उसके साथ वो भाग गई है। आगे आपको बिहार की पूरी कहानी सुनाएंगे, बताएंगे कहां का है। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले कहानी की शुरुआत होती है 2010 से। 2010 में लव मैरिज होता है सरिता और चंदन का। चंदन और सरिता आपस में प्यार करते हैं, उनकी शादी हो जाती है। अब शादी के बाद जो चंदन बताता है कि सरिता को हम पढ़ाते हैं, लिखाते हैं। सरिता चूंकि मात्र 10वीं पास होती है और 10वीं के बाद से वो आगे पढ़ाई करती है। चंदन कहता है कि हम कमाकर उसको पढ़ाते हैं। अब सरिता पढ़ाई करती है, इसके बाद वो पढ़ने में अच्छी थी तो 2017 में वो टीईटी निकाल लेती है। अब इसके बाद क्या होता है, तो पिछले साल मतलब कि 2022 में सरिता सरकारी शिक्षक बन जाती है और वह सरकारी शिक्षक बनने के बाद जो यह विद्यालय आपको दिख रहा है, इसी विद्यालय में उसकी पहली पोस्टिंग होती है। समस्तीपुर जिला में विद्यालय है, प्रखंड का नाम पटोरी है और यहीं पर उसके उसका पहला पोस्टिंग होता है। जब विद्यालय में उसको सरकारी शिक्षक के पद पर नौकरी मिल जाती है तो इसके बाद जो विद्यालय का प्रिंसिपल होता है जिसका नाम राहुल बताया गया है, अब राहुल के साथ सरिता का प्रेम प्रसंग चलने लगता है। सरिता और राहुल आपस में प्रेम करने लगते हैं। सरिता का 12 साल का एक लड़का है, एक लड़की है और 7 साल का एक लड़का है। सरिता इन दोनों को भूल जाती है, अपने पति को भूल जाती है और जो विद्यालय का प्रिंसिपल राहुल है उसके साथ भागने को तैयार हो जाती है। चंदन कहता है कि सरिता मतलब कि उसकी पत्नी को जो तनख्वाह मिलता था वो तनख्वाह, वो सैलरी भी राहुल लेता था। राहुल ने उसको ऐसा फंसाया था कि सरिता अपना सब कुछ राहुल को सौंप चुकी है।
अब इसके बाद पुलिस में जाकर पति कंप्लेन करता है। कंप्लेंट दर्ज होने के बाद पुलिस का कहना है कि शादीशुदा महिला को लेकर प्रिंसिपल भागा है, उसको लेकर फरार हुआ है, तो हम जांच कर रहे हैं। जांच पड़ताल के बाद आगे की कार्रवाई होगी। फिलहाल ये चंदन, सरिता के पति, सरिता की सास मतलब कि चंदन की मां, तमाम लोग अपने परिवार के साथ अपनी बहू का इंतजार कर रहे हैं। उनको लगता है कि सरिता वापस आएगी, वो अपने गलती उससे जो हुआ है, अपनी गलतियों को छोड़कर वो वापस घर में अपने लड़के के साथ, अपने पति के साथ, अपनी सास के साथ रहेगी। लेकिन कुल मिलाकर कहानी चल रही है कि कैसे 10वीं पास लड़की से शादी होती है, शादी के बाद वह पढ़ाता है, लिखाता है, इसके बाद वो पढ़ने में अच्छी होती है तो वह टीईटी की परीक्षा निकालती है, सरकारी नौकरी मिल जाती है और सरकारी शिक्षिका बनने के बाद प्रिंसिपल के साथ ही पत्नी फरार हो जाती है और कुल मिलाकर 13 साल शादी के बाद बीत चुका है और उसके बाद सब कुछ होता है। फिलहाल हमने आपको पूरी कहानी सुनाई। वैशाली जिले में एक जंदाहा थाना क्षेत्र है, जंदाहा थाना क्षेत्र का पूरा का पूरा मामला है। वहां पर महीपुरा नाम का एक गांव है, वहीं पर चंदन का घर है। इस वक्त पर चंदन अपनी पत्नी सरिता को ढूंढ रहे हैं। बाकी आपकी प्रतिक्रिया इस कहानी पर क्या है, कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। आगे और कुछ जानकारी पुलिस इस संबंध में कुछ जांच पड़ताल करके पता लगाती है, कुछ और खबर आती है, जो भी तमाम जानकारी तमाम अपडेट आएगा सब कुछ आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहिएगा। इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे पीछे विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।